हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने My Excel channel पर। मैं हूं कमलेश। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आप सीखेंगे एक्सेल में FILTER Function का ड्रॉप डाउन के साथ यूज करना। तो यहाँ पर देखिए मेरे पास एक डेटा है जहाँ पर आप देख रहे हैं कुछ सेल्स पर्सन नेम है, सिटी है, स्टेट है, ईयर है और उनकी सेल है। तो यहाँ पर मैं इस डेटा के थ्रू आपको समझाऊंगा कि कैसे आप जो है FILTER Function को ड्रॉप डाउन के साथ यूज कर सकते हैं। तो ऑलरेडी मैंने यहाँ यूज किया हुआ है। तो ईयर वाला मैंने क्या कर रखा है, यहाँ पर ड्रॉप डाउन बनाया हुआ है। जैसे आप देख रहे हैं कि बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पर 2023 हो रखा है। अब यहाँ पर क्या हुआ है, ड्रॉप डाउन में अगर मैं कुछ भी अगर ईयर सेलेक्ट करूँगा तो ऑटोमेटिक आप देखेंगे केवल वही डेटा हमें यहाँ पर मिलेगा। अब जैसे कि यहाँ से मैं ड्रॉप डाउन से अगर लेता हूँ 2022 का, जैसे मैं क्लिक करूँगा तो आप देखेंगे कि यहाँ 22 का पूरा डेटा आपको इस तरह से यहाँ पर दिख जाएगा। इसी तरह मैं अगर 23 करूँगा तो उसका डेटा आपको यहाँ मिल जाएगा। और इसी तरह आप जो है 2021 का डेटा लेंगे तो 21 के यहाँ पर जितने भी रिकॉर्ड हैं इस टेबल के हिसाब से वो सारे आपको यहाँ पर दिख जाएंगे। कैसे मैंने किया, चलिए इसको हम सीखते हैं। तो सबसे पहले मैं इसको यहाँ रिमूव करता हूँ ताकि मैं इसको फिर आसानी से आपको समझा सकूँ। तो ये मैंने हटा दिया यहाँ से। तो ड्रॉप डाउन को भी मैं यहाँ से पहले रिमूव कर लेता हूँ ताकि आपको थोड़ा ये बेटर समझ में आ जाए। तो यह एक तरीका तो यह है कि आप यहाँ इसको डेटा वैलिडेशन में यहाँ आके भी आप इसको क्लियर ऑल कर सकते हैं। दूसरा सबसे आसान तरीका मैं आपको बताता हूँ इसको। आप डायरेक्ट इसको भी अगर यहाँ कॉपी करेंगे तो भी इस तरह से भी यहाँ हट जाएगा। अभी फंक-, ये एरर दिखा रहा है फंक्शन का, क्योंकि मैंने यहाँ पर ड्रॉप डाउन को रिमूव कर दिया है। तो मैं इसको भी यहाँ रिमूव कर देता हूँ। तो अभी हमारे पास फ्रेश है। स्टार्ट से मैं आपको बताता हूँ कि कैसे हम पहले ड्रॉप डाउन बनाएंगे, फिर उसके बाद हम यहाँ पर FILTER Function को कैसे यूज करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको जिसका भी ड्रॉप डाउन बनाना है उसका आप यहाँ पर हेडर सेलेक्ट कर लेंगे। अगर आप, अगर आपको कोई और डिफरेंट बनाना है तो आपके पास जिस तरह से भी डेटा है उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पर बना सकते हैं। तो जैसे मैं आपके ईयर का बता रहा था, तो ईयर का हेडर आपको यहाँ बना लेना है। जब आप इसको बना लेंगे तो उसके बाद आपको कर्सर वहाँ रखना है जहाँ पर आपको ड्रॉप डाउन बनाना है। तो यहाँ पर मैंने ईयर के नीचे कर्सर रखा हुआ है, जो कि यहाँ देख रहे हैं कि सेलेक्ट हुआ है। तो उसके बाद आपको डेटा के अंदर जब आप आएंगे तो ये देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा आपको डेटा वैलिडेशन। तो इस पर आपको क्लिक करना है। जब आप इसको क्लिक करेंगे तो आपको देखिए इस तरह से एक डायलॉग बॉक्स यहाँ दिखेगा डेटा वैलिडेशन का। तो इसमें पहला वाला जो आप देख रहे हैं सेटिंग, ये बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ सेलेक्ट हो रखा है। तो यहाँ पर आपको एनी वैल्यू का यहाँ ऑप्शन दिखेगा, लेकिन इसमें आपको क्या करना है, लिस्ट वाले ऑप्शन को यहाँ यूज करना है। जब आप इसको यूज करेंगे तो यहाँ पर देखिए इस तरह से एक और यहाँ आपको विंडो मिल जाएगी। तो यहाँ सोर्स के अंदर यहाँ पर आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप मैनुअली टाइप करें ईयर, या आप इसको रेंज के थ्रू यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम इसको मैं आपको बताऊंगा कि रेंज के थ्रू अगर हमें यहाँ ड्रॉप डाउन बनाना है तो उसको हम कैसे यहाँ बनाएंगे। तो यहाँ एरो दिख रहा है, इसको आपको क्लिक कर लेना है। जब आप इसको क्लिक करेंगे तो फिर आपको इसको सेलेक्ट कर लेना है जहाँ से आपका डेटा स्टार्ट है और जहाँ पर आपका डेटा एंड है। तो इसको सेलेक्ट कर लेंगे, फिर आपको इसी पर फिर से क्लिक कर देना है और यहाँ ओके पे क्लिक कर देना है। जब आप इस पर क्लिक कर देंगे तो आप यहाँ देखेंगे कि ड्रॉप डाउन ऑलरेडी हमारे पास यहाँ क्रिएट हो चुका है। तो ये देखिए पूरी लिस्ट जो हमारे पास इस टेबल के अंदर थी वो सारा डेटा यहाँ पर आपको दिख गया। तो इसका मैं फ़ॉन्ट साइज़ थोड़ा इंक्रीज़ कर देता हूँ ताकि आपको थोड़ा ये सही से दिखे। तो इसको मैं सेंट्रलाइज भी कर देता हूँ। तो ये हमारा यहाँ ड्रॉप डाउन बन चुका है। ये हमारा पहला स्टेप था जो कि हमने यहाँ पर कंप्लीट कर लिया है। अब हम नेक्स्ट स्टेप की तरफ बनते हैं। अब हमारा क्या है नेक्स्ट स्टेप, वह है फंक्शन के साथ हम इसको कैसे यूज करेंगे। तो यहाँ पर अब हम टाइप करेंगे FILTER Function. तो आपको टाइप करना है इज इक्वल टू फिल्टर। तो यहाँ पर पूछ रहा है एरे। अब एरे मीन्स क्या है कि जितना भी आपके पास टेबल है या डेटा है उसको आपको पूरा सेलेक्ट करना है विद हेडर के साथ। तो उसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ, सीरियल नंबर से लेके सेल्स तक का पूरा डेटा मैंने सेलेक्ट कर लिया। कॉमा आपको यूज करना है। फिर ये हमसे पूछता है कि इंक्लूड। अब इंक्लूड मीन्स क्या है कि आपको जिसका फ़िल्टर लगाना है, तो हमें ईयर के हिसाब से फ़िल्टर लगाना है। तो यहाँ पर हमारा इंक्लूड क्या रहेगा, वो रहेगा हमारा ईयर वाला कॉलम। तो ईयर वाले कॉलम को हम पूरी तरह से यहाँ सेलेक्ट कर लेंगे। आपने सेलेक्ट कर लिया, ये हमारा सेकंड स्टेप था। फिर इसके बाद आपको क्या करना है, जिस ईयर का भी आपको यहाँ पर फ़िल्टर चाहिए यानी कि डेटा चाहिए उसको आपको यहाँ पर उसकी रेंज देनी है या उसका आपको यहाँ पर क्राइटेरिया सेट करना पड़ेगा। तो यहाँ पर हम टाइप करेंगे इज इक्वल टू 2020। तो इसको हम इंटर प्रेस कर देंगे। देखिए इंटर प्रेस करते ही आप देख रहे हैं कि 2020 ईयर के जितने भी रिकॉर्ड हैं इन सभी सेल्स पर्सन का यहाँ डेटा हमारे पास आ चुका है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जो हमने यहाँ पर हेडर सेलेक्ट किया था, serial number, sales person, city, state, year and sale, उन सभी का यहाँ डेटा हमारे पास आ चुका है। अगर आप चाह रहे हैं कि आपको हेडर के साथ यहाँ चाहिए तो आप क्या कर सकते हैं, इसमें इसी हेडर को आप यहाँ पर कॉपी कर सकते हैं। तो ये देखिए आपको डेटा यहाँ पर इस तरह से यहाँ पर दिख जाएगा। अब यहाँ पर मैं अगर कोई अगर ड्रॉप डाउन सेलेक्ट कर लेता हूँ लाइक 21, तो देखिए 21 के जितने भी रिकॉर्ड हैं इस ड्रॉप डाउन के अकॉर्डिंग वो सारे आपको यहाँ पर इस तरह से दिख गए हैं। ठीक है, अब 21 का मैंने लिया तो यहाँ 22 का अगर हम करें तो उसका भी यहाँ रिकॉर्ड जितने भी हैं वो आपको यहाँ पर दिख रहे हैं। और इस तरह अगर हम यहाँ पर 23 का देखें तो ये देखिए वन बाय वन जिस जिसका भी आपको यहाँ रिकॉर्ड चाहिए ईयर वाइज तो उन सभी का आपको डेटा यहाँ पर मिल जाएगा। तो इसी तरह अगर आपको चाहिए कि ईयर के हिसाब से अगर आपको सिटी का भी चाहिए तो इसका भी आप सेम ऐसे ही यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं। अब जैसे मैं आपको बता दूँ, अगर आपको यहाँ सिटी का करना है इस तरह से तो आप यहाँ क्या करेंगे, सेम आपको वही करना है, तो यहाँ पर आपको इसको हटा देना है, क्योंकि ये इसलिए अभी एरर आ गया क्योंकि यहाँ से हमने ड्रॉप डाउन को हटा दिया। तो हम यहाँ स्टेट का, सिटी का बना लेंगे। तो हमें डेटा वैलिडेशन के अंदर फिर आना है। यहाँ पर जब आप यहाँ पर आएंगे तो डेटा वैलिडेशन में आपको फिर से क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पर रेंज ये सेलेक्ट हो रही है, इसको आप हटा देंगे यहाँ से। अब हम दूसरी रेंज सेलेक्ट कर लेते हैं, वह है हमें सिटी वाली। तो इसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ फिर से, और यहीं पर आपको आना है, फिर आपको यहाँ पर ओके कर देना। तो यहाँ देखिए सिटी का अब यहाँ पर डेटा बन चुका है, क्योंकि यहाँ इसलिए एरर दिखा रहा है क्योंकि यहाँ पर रेंज जो है गलत है। तो हम क्या करेंगे, इसी को ही हम जो है एफ टू करके चेंज कर लेते हैं। जहाँ हमने ये इसको लिया है ईयर का, तो इसको न लेके हम क्या करेंगे, यहाँ पर सिटी का जो डेटा है उसको हम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। तो इंटर प्रेस कर देंगे, तो कि इंटर प्रेस करते ही देखो दिल्ली का पूरा डेटा यहाँ पर आ गया। तो यहाँ पर अगर हम किसी और सिटी का डेटा चाहिए लाइक मुंबई का, तो मुंबई के आपको सारे रिकॉर्ड यहाँ दिख गए हैं। और मैसूर का आपको डेटा चाहिए तो वो भी आपको यहाँ दिख गया है। तो जो भी यहाँ पर जितनी भी सिटी हैं तो उसके अकॉर्डिंग आप देख रहे हैं कि डेटा यहाँ ऑलरेडी हमें यहाँ पर मिल रहा है। तो ये मैंने आपको दो तरीके से समझाया फ्रेंड्स, बहुत ही आसान और सरल भाषा में समझाया कि कैसे जो है FILTER Function काम करता है और ड्रॉप डाउन के साथ ये कैसे इसको आप यूज कर सकते हैं। तो पहले तो मैंने आपको बताया कि अगर ईयर के हिसाब से अगर आपको इसको यूज करना है ड्रॉप डाउन के साथ तो उसको आप कैसे करेंगे, और दूसरा मैंने आपको बताया कि अगर आपको सिटी के अकॉर्डिंग अगर इसको यूज करना है तो कैसे इसको आप यूज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में बस इतना ही है फ्रेंड्स। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ इसको आप लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें फ्रेंड्स, ताकि आपको इस तरह के नए नए वीडियो डेली देखने को मिल सके। Thank you.